नमस्कार दोस्तों, Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है और मैं हूं आकाश सिंह। इस वीडियो को शुरू करने से पहले सर्वप्रथम दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। यह त्यौहार आपके जीवन में समृद्धि लेकर आए और आप जल्द से जल्द इस साल ही अपनी सफलता को पूर्ण कर सकें। इस वीडियो का जो उद्देश्य है वो है हमारे Discussion Community से संबंधित। Discussion Community, जैसा कि आपको पता है कि हमारा एक ऐसा नवाचार है, इनिशिएटिव है, जिसमें हम समसामयिक मुद्दों को वहाँ पर दर्शाते हैं और उस समसामयिक मुद्दों पर हम यह चाहते हैं कि छात्र जुड़े और अपने विचारों को वहाँ पर व्यक्त करें। विचारों को व्यक्त करते समय यह ध्यान रखें कि उसे निबंध के रूप पर अगर विचार व्यक्त करें तो और भी बेहतर होगा, क्योंकि उसके साथ या ऐसा करने से आपकी परीक्षा संबंधित तैयारी भी होगी और जब आप इसे एक्सप्लोर करेंगे तब आपकी प्रारंभिक, मुख्य और इंटरव्यू तक के लेवल की आपकी तैयारी होगी। तो इस सप्ताह का जो टॉपिक था, इस टॉपिक पर हम स्पेस टेक्नोलॉजी के थीम के आधार पर उतरे थे। यह टॉपिक इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस साल रिसेंट जो मेंस का एग्जाम हुआ cgpsc का, उस मेंस के एग्जाम पे इस टॉपिक से संबंधित निबंध पूछे गए थे और साथ ही इस साल भी चंद्रयान मिशन हमारे द्वारा लॉन्च किया गया, तो इसलिए आने वाले एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा। पिछले चार पाँच सालों से हम यह देख रहे हैं कि हमारी इसरो जो है वो काफ़ी नए नए यहाँ पर प्रक्षेपण कर रही है उपग्रहों का, और इस आधार पर पिछले कई सालों से ये समसामयिक मुद्दा बना रहा और आने वाले निकटवर्ती भविष्य में भी हम ऐसी देख रहे हैं योजना इसरो के जो एक कई सारे प्रोजेक्ट यहाँ पर लाने वाले हैं, तो इसलिए ये आगे भी करंट का टॉपिक बनता रहेगा। तो जब मान लीजिए आपसे ऐसे टॉपिक पूछा जाए तो आप ध्यान रखिए कि निबंध की भाषा क्या है और आपसे किस तरीके की निबंध की या किस थीम की अपेक्षा कर रहा है। इस निबंध का या, या जो टॉपिक था उस टॉपिक पर जरा हम बात कर लेते हैं कि ये थीम क्या है। तो टॉपिक का थीम अगर हम देखें तो ये भारत की उपलब्धि या फिर अंतरिक्ष में भारत ने क्या उपलब्धि हासिल की है, उससे यहाँ पर सीधे तौर पर प्रश्न या फिर सीधे तौर पर यह मुद्दा नहीं है। यह टॉपिक जो है वो भारत की स्पेस टेक्नोलॉजी का इंटरनेशनल लेवल पर, ग्लोबल लेवल पर जो मार्केट है, जो बाजार है, उस बाजार में भारत अपनी कैसे पहचान स्थापित कर रहा है और किस प्रकार से अपनी महत्वता दर्ज करा रहा है अंतर्राष्ट्रीय वैश्विक व्यापार पर, इस थीम के ऊपर यह टॉपिक है। तो सामान्यतः जब ये हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी का टॉपिक देखते हैं तो छात्र जब इस टॉपिक पर उतरते हैं तो वो स्पेस टेक्नोलॉजी पर पूरा फोकस्ड हो जाते हैं कि भारत की स्पेस परियोजनाएं किस प्रकार से प्रारंभ हुई और समय के साथ साथ में भारत ने किस प्रकार से विकास किया और अभी किस प्रकार से या किस स्थिति में भारत अपने स्पेस टेक्नोलॉजी पर उपलब्धि के आधार पर विकसित हो चुका है, उस पर हम निबंध अपना केंद्रित कर देते हैं। लेकिन इस निबंध का टॉपिक इससे थोड़ा सा हटकर है। हटकर इसलिए है क्योंकि इसमें आपको जो उपलब्धि जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी पर हमने अर्जित की है, उस उपलब्धि के साथ साथ में आपको यह भी दर्शाना महत्वपूर्ण है कि भारत की अंतर्राष्ट्रीय जो बाजार है उसमें किस प्रकार से अपनी क्रेडिबिलिटी बना रहा है, साख बना रहा है, उससे ये संबंधित टॉपिक है। कई छात्रों का ऐसा भी आग्रह था कि इससे संबंधित अगर हम माइंड मैप प्रेषित करें तो वह भी उनके लिए बेहतर होगा। तो बिल्कुल उसी उद्देश्य के लिए, उसी विचारधारा के लिए यह जो बोर्ड में मैंने टॉपिक बनाया है, थोड़ा माइंड मैप का इसमें रूप देने का प्रयास किया है। आप इसे स्क्रीनशॉट लेकर अपने पास रख सकते हैं। थोड़ी देर बाद मैं थोड़ा साइड हट जाऊंगा तो आप इसे स्क्रीनशॉट ले लेंगे। जब इस टॉपिक को हम निबंध के रूप में लाने की शुरुआत करेंगे तो इस टॉपिक पर यह जो बोर्ड में लिखा हुआ है, ऐसे ही एक और बोर्ड पर लिखा हुआ चीज़ आएगा, क्योंकि इस समय जितना टॉपिक यहाँ पर लिखा गया है, बोर्ड की जो यहाँ पर अधिकतम जो दूरी है वो पूर्ण हो चुकी है। तो पहले हम अभी के टाइम पर जो बोर्ड पर लिखा हुआ है उसको डिस्कस कर लेते हैं और उसके बाद दोबारा हम बोर्ड पर लिखकर बाकी के टॉपिक भी यहाँ पर डील करेंगे। तो इस टॉपिक पर अगर निबंध लिखना हो तो निबंध लिखने का जो मूलभूत तरीका होता है कि पहले आप प्रस्तावना लिखें, इंट्रोडक्शन लिखें, उसके बाद आप बॉडी वाले पार्ट पर आए, फिर उसके बाद एक अच्छा सा निष्कर्ष दे दें। जो सारी बातें आपने निबंध के बॉडी पार्ट पर आपने लिखा है, जो जो थीम है उसे कंक्लूजन में अच्छे तरीके से रख दें। ये एक मूलभूत तरीका होता है निबंध लिखने का। तो जब आप निबंध लिखें, ऐसे लिखें इस टॉपिक पर, तो आप इंट्रोडक्शन से शुरुआत करें। इंट्रोडक्शन की महत्वता बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि उसी के आधार पर बाकी का इससे आपका चेक किया जाना या सुनिश्चित होता है। अगर आप इंट्रोडक्शन में जाएं तो इंट्रोडक्शन पर आप ये ध्यान रखें कि इंट्रोडक्शन पर आप थीम से भटके नहीं, क्योंकि जैसे ही आप थीम से भटकेंगे तो चेक करने वाले को ऐसा प्रतीत होगा कि जो मुख्य थीम यहाँ पर एसे से आपसे पूछा जा रहा है उस थीम पर आप ना जाकर किसी और थीम पर पहुंच गए और उसकी रुचि आपके निबंध पर थोड़ी सी कम हो जाएगी। तो यह जो निबंध अगर हम इंट्रोडक्शन पर करें तो क्योंकि यह निबंध ग्लोबल स्पेस इंडस्ट्री पर आधारित है, मतलब कि अंतरिक्ष बाजार पर आधारित है। इंट्रोडक्शन पर आपको मैंने बताया था कि या तो आप रिपोर्ट का सहायता ले सकते हैं, किसी कमेटी की अनुशंसा का सहायता ले सकते हैं, या फिर किसी व्यक्तियों के द्वारा दिए गए वाक्य या कोट्स का प्रयोग कर सकते हैं। तो हमने इस समय जो ये मॉडल रूप से यहाँ ऐसे डिजाइन करने का तरीका दिया है, इसमें हमने एक रिपोर्ट का इस्तेमाल किया है और यह रिपोर्ट का जो सोर्स है, जो स्रोत है, वो द हिंदू न्यूज़पेपर से लिया गया है। बिल्कुल आप न्यूज़पेपर, प्रतिष्ठित न्यूज़पेपर के भी यहाँ पर आधार ले सकते हैं जब आप रिपोर्ट मेंशन करें। इस इंट्रोडक्शन पर मैंने क्या शुरुआत किया है जरा देखते हैं। रिपोर्ट में इसी अंतरिक्ष बाजार की महत्वता को बताया जा रहा है। यह बताया जा रहा है कि अभी वर्तमान स्थिति में करंट सिनेरियो पे अंतरिक्ष बाजार की जो मौद्रिक मूल्य यहाँ पर दिख रही है वो लगभग 350 बिलियन डॉलर की है। अभी वर्तमान में 2019 में ये 350 बिलियन डॉलर है और आने वाले सालों में अर्थात कि 2025 तक यह जो बाजार है वो 550 बिलियन डॉलर को भी क्रॉस करने की सक्षमता रखता है। मतलब सीधे तौर पर देखा जाए तो अभी 350 बिलियन डॉलर है और आने वाले 6 सालों पर 200 बिलियन डॉलर और अधिक इसकी स्थिति हो जाएगी, इसका जो वैल्यू है वो 550 बिलियन डॉलर तक हो जाएगा। जैसा ही आपने ये फैक्ट यहाँ पर रिपोर्ट डाला और आपने द हिंदू मेंशन कर दिया, आपने वो थीम को बता दिया कि क्यों ये थीम इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपने बता दिया कि आने वाले टाइम पर कितनी यहाँ पर क्षमता है इस बाजार के अपने मात्रा बनाने की। तो ये आपका इंट्रोडक्शन पर आप इस रिपोर्ट के माध्यम से शुरू कर सकते हैं। फिर उसके बाद आप अगला जो यहाँ पर चीज़ मेंशन करना जाएंगे तो आप ये करिए कि भाई इतनी बड़ी बाजार यहाँ पर बन क्यों रही है, मतलब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्पेस का इतना बड़ा मार्केट क्रिएट कैसे हो रहा है। तब आप कुछ यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर के चीज़ों को मेंशन कर दें, जैसे कि आप यह बता दें कि उन्नीस सौ सत्तावन में यूएसएसआर या फिर सोवियत संघ ने स्पुतनिक को लॉन्च करके अपने अंतरिक्ष खोज को या अंतरिक्ष परियोजनाओं की शुरुआत करता है। और अभी वर्तमान स्थिति में जो मानव जाति है वो अंतरिक्ष को किस तरीके से अंतरिक्ष पर या स्पेस टेक्नोलॉजी पर डिपेंडेंट है उसको आप बता दें। जैसे कि अगर हम देखें तो क्यों ये स्पेस टेक्नोलॉजी मानव से जुड़ चुका है, तो अंतरिक्ष अभियान बहुत बड़े-बड़े किए जा रहे हैं जिसमें भारत बढ़, काफ़ी बढ़ चढ़कर आगे अग्रणी स्तर पर खड़ा हुआ है। अंतरिक्ष अभियान किए जा रहे हैं, खोज किए जा रहे हैं, मतलब कि किस प्रकार से पृथ्वी का निर्माण हुआ है, किस प्रकार से पृथ्वी की जीवन आगे बढ़ी है और किस प्रकार से आगे इसी जीवन को सतत तौर पर बनाए रखने के लिए अंतरिक्ष अभियान खोज करता यहाँ पर उसके अलग-अलग देशों के स्पेस जो सेंटर्स हैं वो काम कर रहे हैं। साथ ही सूचना या कम्युनिकेशन और टेलीफोनिक या फिर दूरभाष के लिए भी स्पेस टेक्नोलॉजी का बहुत इंपॉर्टेंस है। स्पेस टेक्नोलॉजी में हम सैटेलाइट लॉन्च करते हैं और फिर उसके बाद टेलीकम्युनिकेशन का हम इस्तेमाल करते हैं। और ग्रामीण स्तर पर स्पेस टेक्नोलॉजी क्यों है, जैसा कि आपको पता है कि हम जब सैटेलाइट लॉन्च करते हैं तो रेडियो मैपिंग के द्वारा हम कृषि से संबंधित योजना बनाने का यहाँ पर मैपिंग करते हैं और मैपिंग के आधार पर हम किस जगह पर कृषि हो सकती है या क्या कृषि से संबंधित समस्या है उसका भी जानकारी इकट्ठा कर रहे हैं। साथ ही एडोसेट ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिसके माध्यम से स्वास्थ्य और शिक्षा का भी व्यवस्था की जा रही है, ये भी मानव जाति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और साथ ही सारे लगभग चार से पाँच देशों का अब तो खुद का जीपीएस सिस्टम है, मतलब कि परिवहन के लिए भी स्पेस टेक्नोलॉजी या स्पेस टेक्नोलॉजी पर विकसित अपने आप को किया जाना आवश्यक हो चुका है। तो मतलब कि आप इस सारे चीज़ों को इंट्रोडक्शन में ख़त्म करें, जिसकी शुरुआत आप रिपोर्ट से करें और उसके बाद बताएं कि इतनी बड़ी बाजार की क्षमता क्यों बन रही है। इसलिए बन रही है कि दैनिक चर्या से लेकर बड़े-बड़े खोज तक मानव जाति अंतरिक्ष की ओर रुख कर रहा है अपना, और जितना ज़्यादा उसके तरफ रुख करता जाएगा और ज़्यादा यहाँ पर उसकी बाजार की क्षमता बढ़ते जाएगी। तो इस प्रकार से आपने इंट्रोडक्शन को खत्म किया। तो अब बात आता है कि जैसे ही आपने इंटरनेशनल लेवल पर स्पेस टेक्नोलॉजी की बाजार की बात कर ली, अब भारत की यहाँ पर क्या भूमिका है, मतलब भारत किस प्रकार से अपने आप को इस बाजार पर खड़ा होता हुआ देखता है। तो इसके लिए आपको बताना होगा कि इतनी बड़ी यहाँ पर क्षमता बाजार की हो रही है तो भारत के लिए एक ये संभावना है, एक अपॉर्चुनिटी है। अभी अपॉर्चुनिटी क्यों है तो इसके बारे में हम देखते हैं कि भारत की उपलब्धि क्या है। तो भारत ने अब हम पूरा उपलब्धि के ऊपर नहीं जाएंगे, सिर्फ कुछ पर्टिकुलर ऐसे हम भारत के प्रोजेक्ट के बारे में चर्चा कर लेंगे, जिसमें हम ये बता देंगे कि भारत इस बाजार को काफ़ी अच्छे तरीके से स्टैब्लिश करने के लिए रोल प्ले कर सकता है, क्योंकि भारत के पास में वो पोटेंशियल है, वो सक्षमता है। वो सक्षमता क्यों है तो उसके लिए आप भारत की उपलब्धि के बारे में बताएंगे। तो सबसे पहले आप मेंशन करेंगे कि भारत को मार्केट में दिखाने के लिए आप बताएंगे, जैसे एक एग्जाम्पल, सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ये, क्योंकि ये मार्केट भारत का यहाँ पर दिखा रहा है कि 104 उपग्रहों का प्रक्षेपण किया गया था, जिसमें 101 जो उपग्रह है वह विदेशी थे और यह प्रक्षेपण किया गया था पीएसएलवी से, पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल से। पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल से आप 104 सैटेलाइट एक साथ लॉन्च करने वाले पहले देश बने और आपने एक रिकॉर्ड स्थापित किया। मतलब कि आप यह इस एग्जाम्पल से यह मेंशन कर सकते हैं कि हमने यहाँ पर 101 विदेशी सैटेलाइट छोड़े, वो भी सक्सेसफुली। तो मतलब कि यह है कि आगे हमारे अंदर और भी संभावना है जहां पर हम अन्य देशों के सैटेलाइट्स अपने लॉन्च व्हीकल के माध्यम से छोड़ सकते हैं। मतलब हम एक अच्छा मार्केट यहाँ पर दिख रहे हैं। दूसरा आप एग्जाम्पल बताइए, आपने ये सैटेलाइट के यहाँ पर बता दिया क्षमता की 104। फिर बताइए कि जैसा कि आपने बताया था यहाँ पर कि अंतरिक्ष अभियान या फिर ग्रहों का यहाँ पर जो एक्सप्लोरेशन किया जा रहा है तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट आप मंगलयान के बारे में बताएं। अब मंगलयान के कुछ फैक्ट्स आप वहां पर मेंशन करें, ये मॉम मिशन के आप फैक्ट्स वहां पर दिखाएं जहां पर आप अपने आप को सक्षम दिखा सकें। तो क्या थी वो उपलब्धि? उपलब्धि यह थी कि भारत अपने प्रथम प्रयास पर मंगलयान मिशन पूर्ण करने वाला पहला देश बना। पहला तो यही बता दीजिए कि प्रथम प्रयास में, और चार देशों की सूची में जितने मंगलयान मिशन सक्सेसफुली लॉन्च कर चुके हैं, ऐसे जितने भी देश हैं वह चार हैं और उसमें भारत एक हिस्सा बना हुआ है, मतलब कि काफी मजबूत है। और इसमें जो सबसे खास बात अब ये बनाई है, जो हमारी खासियत है, क्यों हम एक बेहतर मार्केट की तरफ हैं, हमारी खासियत यह है कि हम बहुत ही बड़े-बड़े मिशन परफेक्शन के साथ, सटीकता के साथ, बहुत ही कम कीमत पर पूर्ण रूप से यहाँ पर सफल कर जाते हैं। जैसे कि आपने बताया कि यह मंगलयान मिशन मात्र और मात्र साढ़े चार सौ करोड़ रुपए की लागत से सफलतापूर्वक पूर्ण कर लिया गया था। मतलब कि हमारे अंदर सक्षमता है प्रिसाइज होने का, एक्यूरेट होने का, वो भी एकदम मिनिमम कॉस्ट में। तो हम एक अच्छा विकल्प हैं बाजार के लिए। फिर आप बताएंगे चंद्रयान मिशन के बारे में, क्योंकि इसको आप मेंशन करिए क्योंकि ये करंट का भी भाग है। तो चंद्रयान मिशन एक 2008 में लॉन्च किया गया था और 2019 में, तो 2008 में जब लॉन्च किया गया तो यह छह देशों की सूची में, मतलब ऐसे छह देश जो चंद्रयान तक या चंद्रमा तक पहुंचे थे, उन छह देशों की सूची में एक अपने भी नाम यहां पर दर्ज कराया। और उसके साथ ही 2019 का ये जो मिशन था, जो पूर्ण रूप से सफल तो नहीं हो पाया लेकिन पूर्ण रूप से विफल भी नहीं था, हालांकि यहाँ पर हमारे कनेक्शन टूट गए, लेकिन आगे चलकर निकटवर्ती भविष्य में हम अन्य देशों की सहायता से इसे फिर से एक बार फॉलो अप प्रोग्राम लाने वाले हैं और फिर से हम इसे सक्सेसफुल कर जाएंगे, ऐसी संभावना है। तो आप चंद्रयान मिशन के बारे में बता दीजिए। फिर आप बताइए अपनी खुद की नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम के बारे में, मतलब कि आप उन पांच देशों में एक हैं जिन्होंने अपने सात उपग्रहों के माध्यम से अपना खुद का नेविगेशन सिस्टम इस्टेब्लिश कर दिया गया है और भारत और भारत के आसपास के लगभग पंद्रह हजार किलोमीटर के क्षेत्र को यह कवर करने में परिपूर्ण है। तो ये एक भारत की उपलब्धि है, क्योंकि मुख्य रूप से जीपीएस या फिर जो अमेरिका की नेविगेशन सिस्टम है या फिर रशिया की जो नेविगेशन सिस्टम है उसमें विश्व के अन्य देश निर्भर करते हैं, लेकिन हम भी उस सूची में खड़े हो गए हैं। तो हमें भी यहाँ पर क्या है, एक अच्छा विकल्प के तौर पर अन्य जो देश हैं जो अपना खुद का नेविगेशन चाहते हैं वो भारत की तरफ अपनी मांग रख सकते हैं और हमारे लिए एक बेहतर बाजार इस साबित हो सकता है। फिर हम बात करते हैं कुछ लॉन्च व्हीकल्स की। ये तो मिशंस हो गए। लॉन्च व्हीकल जैसे पीएसएलवी, पीएसएलवी एक ऐसा लॉन्च व्हीकल है जो जिसमें हम ज़्यादा निर्भर करते हैं, जिसकी सक्षमता कम है ऑन थ्योरी, लेकिन हम उसमें बूस्टर लगाकर मंगलयान मिशन तक को यहाँ पर सफल कर गए। G S L V M K three दो हज़ार चौदह में इसको लॉन्च कर दिया गया था और इसका क्या उद्देश्य है, तो इस लॉन्च व्हीकल के माध्यम से भारत जो है आने वाले कुछ सालों में एस्ट्रोनॉट्स को अंतरिक्ष पर भेजेगा। मतलब कि भारत अब इतना भी सक्षम हो गया है कि मनुष्यों को भेजकर मनुष्यों को वापस लाने की भी तैयारी कर रहा है। तो ये सारी उपलब्धि भारत की ताकत बताता है, भारत की यहाँ पर सक्षमता दिखाता है, पोटेंशियल दिखाता है कि भारत के पास वो ताकत है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपने आप को एक बेहतर बाजार की तरह पे स्थापित कर सके अंतरिक्ष बाजार में। तो आप इस इंट्रोडक्शन के बाद और इस उपलब्धि के बाद आगे अब बढ़ेंगे और किस आधार पर बढ़ेंगे कि भारत की सबसे पहले तो आप ये बताएंगे कि आगे की योजना क्या है। क्या हम इतने तक में ही रुके हैं? तो कतई नहीं, आगे हमारी और भी बहुत बड़ी बड़ी योजना है और इस योजना के साथ आप बताएंगे कि हमारा व्यावसायिक मंडल जो होगा यहाँ पर अंतरिक्ष को लेकर उसके बारे में बताएंगे। तो वो बोर्ड में आपको मैं लिख देता हूँ, उसके बाद हम उस पर डिस्कस करेंगे। ये सारी जो चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं, मैं आपको आग्रह करूंगा कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें और स्क्रीनशॉट लेने के बाद आप इसका अपने कंटेंट में उपयोग करें। इंट्रोडक्शन वाले भाग के बाद भारत की उपलब्धि बताने के साथ हमने यह तो दिखा दिया कि भारत के पास में वो ताकत है, वो सक्षमता है जिसके आधार पर भारत एक बाजार स्थापित कर सकता है। अब हमको यह भी दिखाना पड़ेगा कि भारत की ऐसी क्या आगे की योजनाएं हैं जिससे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अगर भारत की ओर कोई रुख करे, कोई अपनी नज़र डाले, तो भारत के आने वाली योजनाओं के आधार पर यह चेक कर सकता है कि हमें भारत की तरफ अपना रुख करना चाहिए अपनी मांग को पूर्ण करने के लिए। तो आगे की योजनाएं डालकर आप इन सारे पॉइंट को मेंशन कर सकते हैं। जैसे आप ये बता दीजिए कि 2019-20 में भारत का आदित्य वन प्रोजेक्ट आने वाला है। यह कैसा प्रोजेक्ट होगा तो सूर्य की स्टडी करेगा ये। फिर 2021 में हम गगनयान मिशन लाने वाले हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि G S L V M K three हमने लॉन्च कर दिया है 2014 में। उस G S L V M K three के माध्यम से तीन अंतरिक्ष यात्रियों को भेजा जाएगा और सफलतापूर्वक भेजकर सफलतापूर्वक लाने का यहाँ पर संभावना बन रही है। मतलब कि हम ह्यूमन ट्रांसपोर्टेशन भी कर सकते हैं, ऐसे ही हमारे इस योजना के बाद में हम अपने आप को दर्शा सकते हैं। 2023 में हमारा एक और प्लैनेट मिशन आने वाला है, जैसे कि हमने मंगलयान का या फिर मार्स ऑर्बिटर मिशन के माध्यम से सफलता हासिल की है। ऐसी ही सफलता पाने की हम आशा करेंगे 2023 में जब हम मिनस में अपने मिशन को पूर्ण करेंगे। फिर उसके बाद 2023 की अगर हम बात करें तो 2023 में मून मिशन आएगा और यह दिखाएगा कि भारत किस प्रकार से अन्य विकसित देशों के साथ में मिलकर अपनी सहभागिता से इस अंतरिक्ष उपग्रहों को प्रक्षेपण कर रहा है और सफलतापूर्वक उसे रूप भी दे रहा है। तो यह जो मून मिशन है ये भारत और जापान का एक कंबाइंड मिशन है, जिसमें जापान रॉकेट देगा तो भारत देगा लैंडर, और फिर उसके बाद चंद्रमा की यहाँ पर कई सारे रहस्यों को खोजा जाएगा। 2024 में हम मंगलयान 2 करेंगे और मंगलयान 1 मिशन का ये एक फॉलोअप प्रोग्राम होगा। इस फैक्ट या इस सारे टॉपिक के आधार पर या इस सारे पॉइंट के आधार पर आपने बता दिया कि हमारे भविष्य की योजनाएं क्या हैं। अब जरा हम भारत के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किस प्रकार से हम योजना ले रहे हैं अपने आप को बाजार के रूप में स्थापित करने के लिए, इसे दर्शाएंगे व्यावसायिक परिदृश्य से। तो वर्तमान की क्या स्थिति है बाजार की भारत की? तो वर्तमान स्थिति भारत का जो मार्केट है स्पेस लेवल पर वो सात बिलियन डॉलर का है और यह बहुत ही कम दिखा रहा है। मतलब कि जितना यहाँ पर इंटरनेशनल लेवल पर मार्केट की कैपेसिटी है, भारत अभी मात्र उसका दो प्रतिशत हिस्सा ही दिखा रहा है अपने आप को। इसको और बढ़ाने के लिए जब हमने देखा कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर काफ़ी संभावना है बाजार स्थापित होने का, तो हमने फिर उसके लिए या उस संभावनाओं को अपनी पकड़ में लाने के लिए क्या किया है, तो हमारे पास में हमने देखा कि हाल ही में भारतीय जब बजट लाया गया उसमें न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड नाम की यहाँ पर संस्था बनाई गई। यह इसरो का एक वाणिज्यिक शाखा है, एक कॉमर्शियल विंग है, जिसे मार्च 2019 में चालू किया गया है। यह योजना यह क्या करेगी, तो भारत या फिर अंतरिक्ष के लिए जितने भी लॉन्च व्हीकल होते हैं, लॉन्च व्हीकल के साथ साथ में जो यहाँ पर सैटेलाइट्स को प्रक्षेपण किया जाएगा, लॉन्च किया जाएगा, साथ ही जो यहाँ पर स्पेस हमारे मिशन है, इन सारे चीज़ों को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर रखा जाएगा इस कॉरपोरेशन के द्वारा, इस इंस्टीट्यूट के द्वारा, और अंतर्राष्ट्रीय मंच पर रखकर हम यहाँ पर क्या करेंगे, लोगों को आकर्षित करेंगे कि आप हमारे इस योजनाओं पर या इस अलग-अलग यहाँ पर जो दृष्टिकोण है, जो डायमेंशन है, उसमें आकर अपनी सहभागिता दें और वो कि हम इतने सक्षम हैं कि हम कम कीमत पर सफलता हासिल कर लेते हैं। साथ ही इसरो का एक और व्यावसायिक विंग है जिसका एंट्रिक्स नाम है, वो भी इसी क्षेत्र पर बढ़ चढ़कर यहाँ पर अपनी भूमिका तय कर रहा है। साथ ही निजी क्षेत्र की सहभागिता बढ़ाने के लिए हमने स्टार्टअप मेक इन India योजना का यहाँ पर स्टार्टअप लिया है। अभी वर्तमान में 20 स्टार्टअप भारत के ऐसे हैं जो स्पेस टेक्नोलॉजी पर काम कर रहे हैं, जिसमें कि एक एग्जांपल आप डाल लीजिएगा Exceed space and Astrom technology, जिसकी गठन 2017 मई में हुआ है। ये स्मॉल सैटेलाइट्स या फिर मिनी सैटेलाइट्स को लॉन्च करने के लिए मार्केट स्टैब्लिश कर रहा है। साथ ही आप यह भी मेंशन कर दीजिएगा कि स्पेस एक्टिविटी बिल 2017 में संसद में आया हुआ है, अभी तक यह पास नहीं हुआ है, लेकिन अगर यह पास हो जाता है तो बड़ी मात्रा में निजी क्षेत्रों को अंतरिक्ष अभियान में जोड़ा जाएगा। और जोड़ने के साथ में ये हम मान सकते हैं कि जब निजी क्षेत्र आएगा और बड़ी मात्रा पर जब निवेश करेंगे और निवेश करने के साथ में ही गुणवत्ता भी यहाँ पर हासिल की जाएगी, और अगर एक अच्छी गुणवत्ता हमारे पास उपलब्ध होता है ऐसी सेवाओं का, तो वास्तविक तौर पर अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर या इंटरनेशनल लेवल पर हम मार्केट दिखा पाएंगे। इन सारे चीज़ों के बारे में आप बताने के बाद में आप एक बढ़िया सा निष्कर्ष भी यहाँ पर डाल सकते हैं। निष्कर्ष कुछ इस प्रकार से होगा कि आप इसे ऐसे मेंशन कर दें कि इन सारे आंकड़ों या उपरोक्त दर्शाए गए सारे आंकड़ों के आधार पर यह तो बात सिद्ध होती है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आने वाले कुछ समय पर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर अंतरिक्ष उपकरणों का और सेवाओं की मांग होने वाली है। और भारत की इतिहास अगर देखा जाए तो सफलता से भरा हुआ है, लेकिन अभी भी भारत की जो भागीदारी है अंतर्राष्ट्रीय मंच पर वो काफ़ी कम है। इस दिशा को या इस चीज़ को पूर्ण करने के लिए बजट में वृद्धि करने की आवश्यकता है, निजी क्षेत्रों को यहाँ पर सहभागी बनाने की आवश्यकता है और साथ ही विधान और नीतियों के माध्यम से सरकार अपने आप को इतना सशक्त करे जिससे इस आने वाली संभावना का हम बेहतर लाभ सुनिश्चित कर सकें। इस निष्कर्ष के आधार पर आप अपने इस हिस्से को खत्म कर सकते हैं। तो अंत में Discussion Community के आगे इसी तरीके से और भी साप्ताहिक आपको मुद्दे यहाँ पर दिए जाएंगे, राष्ट्रीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर और राज्य स्तर पर। आपसे यह अनुरोध है, आपसे यह आग्रह है कि हमारे इस नवाचार को आप आगे और इसी प्रकार से पसंद करते रहें, अपनी भागीदारी देते रहें, जिससे हम लगातार इस क्षेत्र में अपने प्रयास को और बेहतर कर सकें। और साथ ही अंत में एक बार फिर से आप लोगों को दीपावली की शुभकामनाएं। यह दीपावली का त्यौहार आपके जीवन में उजाला लेकर आए और आने वाले निकट कुछ समय में ही आप सफलता अर्जित कर सकें। धन्यवाद।
cgpsc की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के YouTube Channel को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
आपको और आपके परिवार के लिए धनतेरस मंगलमय हो। शुभ धनतेरस।